तो इसके लिए आपका बहुत बड़ा डाउट है कि मेरिट लिस्ट क्यों नहीं आ रही सर हम डियू में एपलाई करें हम और गवर्मेंट यूनिवर्सिटीज में भी एपलाई करें या फिर कॉलेजों में एपलाई करें उसकी भी लाज डेट चल रही है तो इसलिए अड़ताल चल रही है फिलाल इसलिए वो मेरिट लिस्ट है क्या है लेट हो रही है वैसे आना शुरू हो गई है आपकी जैसे विज्वल आर्ट की आना शुरू हो गई है उनकी आगई है आपकी केमिस्ट्री वाड़नी जूलोजी और भी जितने भी 37 कोर्स का इंटरेंस तो वो भी लिस्ट है ज्यादा समय नहीं लेंगी इस 15 डेट से फेले फेले आ जाएंगी तो देखिए आज की जो लेक्सर है आज का वीडियो है इसमें आपन डिस्कस करेंगे कि मेरिट लिस्ट में कैसे देके मेरिट लिस्ट है उसे कैसे देके साइड वे उसकी चर्चा कर पहरेंगे कि merit list में नाम आ गया अब क्या करना हुआ जाती हो देखा आपने interest दे दिया फिस first और फिस second में आपने document verification करवा दिया अब फिस three मान सकते हैं कि आपका merit list में नाम आ गया तो अब क्या करना पड़ेगा जाती हो यह आपका doubt है इसके बाद आपन बात करते हैं कि अग के लिए सारी वीडियो से बहुत ही जादा helpful है तो इसके मत कीजिएगा एक एक point को अच्छी तरह से समझेगा ठीक है साती हो आंगे बढ़ते हैं देखिए आंगे बढ़ते हैं अपन सबसे पहले अपन बात करते हैं कि आपका result आया result का मतलब scorecard आया था आप सभी को पता है उसके बाद यहां आ रही है merit list और merit list में नाम होने के बाद आपका हो जाएगा क्या हो जाएगा admission ठीक है यह फिर क्रिया चली थी ठीक है साथियो तो यह सारी चर्चा हमने पहले कर चुके हैं अब अपन बात करते हैं कि merit list को कैसे देखें तो साथियो सबसे पहले आपको क्य है admission session 2023-24 इस पर आप क्या करेंगे click करेंगे click करने के पक्षात क्या करेंगे कि आंगे बढ़ेंगे आंगे बढ़ने के बाद आपका जो phase है वो आंगे redirect होगा इस वाली page पर और इस वाले page पर आप देखेंगे urtpg 2023-24 second phase start ये 28 तारी को start हुई थी और last date एक थी इसके बाद यहां लिख रखा है आपकी pg merit list 2023 इस पर अपन क्या करेंगे click करेंगे click करने के पक्षात क्या होगा कि आपको ये जो list है वो आपको दिखना शुरू हो जाएंगी अभी दिखना नहीं शुरू हो जाएंगी first list दिखना शुरू होगी यानि first और इस first पर click करेंगे क्योंकि तीन list आती है minimum तो तीन list में आपकी first list जो है यहां दिखना शुरू हो जाएंगी इस पर click करेंगे तो आपके सारे subject wise जो list हैं वो दिखना शुरू हो जाएंगी तो जैसा कि हभी मैं video बना रहा हूँ इस समय आप जाएगी आपके form दाउमलोड हो जाएगी डाउलोड होने के बाद आप अपना name सर्च कर सकते हैं देंके form number मिल जाएगा आपको roll number मिल जाएगा रॉनल नमबर के बाद आपका department name मिल जाएगा, जैसे gyology department, botany department, जैसे आपने phase two में document verification करवायता ना, जिस department में, वो यहाँ देखने को मिलेगा, course name देखने को मिलेगा, जैसे msc, mba, mcom, यहाँ candidate का नाम देखने को मिलेगा, यहाँ father's, उनके पिताजी का नाम देखने को मिलेग यहां category देखने को मिलेगी साथियो यहां आपके जो merit list की cut-off गई है वो देखने को मिलेगी और यहां आपको जो fee जमा करवानी है वो देखने को मिलेगी क्योंकि category wise fees में अंतर होता है ठीक है साथियो इतना confused नहीं होनेगा fees जैसे ST होती हो उसकी fees थोड़ी कम है और general की थोड़ी आई होती है female की थोड़ी कम होती है तो देख लेना आप यहां सो रही है ठीक है साथियो इसके बाद नीचे note जरूर पड़ना इस note में यह काम जरूर करवाला ठीक है अगर यह नहीं करवाय तो आपका admission rest हो जाएगा इस के तीन दिन के अंतरगत यह सारा काम करवाना पड़ेगा आपको document फिर से verification करवाने पड़ेंगे इसके लिए fee आपको online mode यह आपको सीधा सीधा देखने को मिल रहा है कि यह online mode से आपको fees deposit करवानी है वो भी website पर जाके ठीक है यह सारा काम देखने को मिलेगा यह काम जरूर क बहुत जरूरी है तो देखिए एक तो set बनाना है आपको photocopy का तो यह तो क्या हो जाएगा आपके जिस department में उस department में जमा हो जाएगी एक set ले जाना है आपको original का यह आपके पास ही रहेंगी लेंगे नहीं लेकिन उनको सत्यापन document verification का मतलब यह होता है कि यह होता है कि यह graduation की mark sheet ठीक है साती हो graduation की तीनों year की mark sheet first year, second year और final year की तीनों year की ले जाने है आप promote certificate को नहीं ले जाएगे प्रमोट certificate की जगह जो first year की mark sheet आया है जिसमें marks आया न वो वाली ले जाएगे तो ज्यादा वेटर रहेगा ठीक है इसके बाद आपन बात करें migration certificate यह किसके लिए नहीं है वो किसी अधर university से आकर राजस्तान university में admission ले रहे है तो हुने जो migration certificate है वो बनवाना पड़ेगा जहां से यूजी किया है वहां से migration certificate बनवाना पड़ेगा इसका चालान minimum आपका 1.500-200 रुपे का होता है तुरंती ही मिल जाता है जिस university से आपने यूजी किया है वहा कि माशीट आजाएगी उसके बाद TCCC TCC का मतलब dance force certificate और का ये ये बात हो गई इसके बाद अपन बात करते हैं कास्ट certificate very very important ले जाना ही है original और photo copy इनके set इसके बाद अपन बात करते हैं कि अगर आपने second phase के अंतरगत NSS NCC sports certificate अगर लगाए थे तो यहां भी आपको वो certificate ले जाने हैं तब ही आपकी merit list में जो verification है वो सत्यापन माना जाएगा ठीक है साती हो ये तो आपके क्या होगे document होगी piece की बात होगी document की बात होगी और भी अगर कोई ये और बात बता देता हूँ इसके साथ आप photos भी जरूर ले जाए आप लगवग 5 photos जरूर ले जाए क्योंक तीन दिन के अंदर ये काम करवाना बहुत जरूरी है और भी कोई information है आपके मन में कोई doubt है तो वो मेरे लिए comment कर सकते हैं मैं आपके हर comment का reply देने के लिए आतुर रहता हूँ ठीक है धन्यवाद thank you so much फिर मिलते हैं फिर किसी next topic के साथ thank you